Hello student, this video for class 8 math subject exercise 1.2 question number 2 का जो है सेकेंड हम लोग कर रहे हैं। तो एक क्वेश्चन है three point fourteen plus minus six point seven और इसके जो है वैल्यू को हमने चेंज कर दिया minus minus six point seven plus three point fourteen. हमको ये देखना है कि दोनों का जो है कंपेयर करना है कि ये क्या सेम है। तो LCM of fourteen and seventeen, fourteen हुआ, सेवन का फोर्टीन हुआ, तो हमने इन दोनों का बेस क्या है, दोनों का बेस हमने फोर्टीन किया और फोर्टीन को फोर्टीन बार में काटा तो थ्री ही आ गया, प्लस सेवन टू जा फोर्टीन हो गया और टू को माइनस सिक्स में मल्टीप्लाई कर दिया। तो इनको जब हमने सॉल्व किया तो हमारा ये आ गया three minus twelve upon fourteen equal to minus nine upon fourteen. अब जो है इसको सॉल्व करते हैं, वैल्यू दोनों का जो है सेम ही है इसलिए एलसीएम दोनों का सेम होगा। तो फोर्टीन को सेवन से डिवाइड करेंगे तो टू बार में कटेगा और माइनस सिक्स में हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस फोर्टीन से फोर्टीन वन वन कट गया, थ्री ही आ गया। तो हमने इसको सॉल्व किया तो माइनस नाइन अपॉन फोर्टीन। तो दोनों केस में हमारा आंसर जो है सेम आ रहा है। तो both are same result, this is called commutative property. Question number three देखते हैं, बुक में देखें क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको सॉल्व करना है और बताना है कंपेयर करके कि both results are same और नॉट। तो क्वेश्चन हमारा ये रहा twelve upon thirteen minus minus five point seven और दूसरा है minus five point seven minus minus five point seven और यहाँ पर जो है हमने कर दिया इसको यहाँ पर, तो इसको मैं सॉल्व किया तो ये हमारा ये आ गया सेम। इसका भी सेवन और थर्टीन का जो एलसीएम जो है नाइन्टी वन आएगा, इसका भी थर्टीन या सेवन करेंगे तभी हमारा नाइन्टी वन आएगा। तो बेस इनका जो है डिनोमिनेटर नाइन्टी वन है, थर्टीन से डिवाइड किया, सेवन वन कट गया, सेवन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दिया, माइनस सेवन से नाइन्टी वन को डिवाइड किया, थर्टीन बार में कटा तो थर्टीन को माइनस फाइव में मल्टीप्लाई किया। सेम इसी तरह इसका भी हम करते जाएंगे, प्रोसेस वही है। तो देखेंगे कि हमारा result one hundred forty nine upon ninety one है, यहाँ पर भी one hundred forty nine upon ninety one है। तो बोथ आर सेम रिजल्ट आ रहा है, this is called commutative property. इसमें क्वेश्चन नंबर फोर आपको जो है होमवर्क करना है, this is the homework. अब आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। आप यहाँ पर देखेंगे फिल इन द ब्लैंक्स को five point twelve plus minus twelve upon seven equal to dash plus five upon twelve equal to इसका, यानी दोनों का एडिशन क्या होगा। तो ये जो देखिए फाइव पॉइंट ट्वेल्व यहाँ पर है फर्स्ट प्लेस पर, यहाँ पर सेकंड में डाल दिया है, तो यानी फर्स्ट प्लेस पर क्या हो जाएगा माइनस ट्वेल्व अपॉन सेवन, और इनको जो है हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर इसमें क्या होगा वो हमको करना है।
तो फिर द ब्लैंक्स में हमारा आंसर तो वही होगा, जैसे यहाँ पर प्लेस क्या चेंज हो गया, फर्स्ट प्लेस पर था, अब यह यहाँ पर सेकंड प्लेस में आ गया और फर्स्ट प्लेस पर यह आ गया। तो अगर अब यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं ट्वेल्व और सेवन का जो एलसीएम निकालते हैं तो एट्टी फोर होगा, और दोनों का जो है डिनोमिनेटर एट्टी फोर हुआ, ट्वेल्व से हमने डिवाइड किया तो सात सेवन बार में कट गया, तो उसको सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई किया, प्लस अब सेवन से इसको काटा तो ट्वेल्व बार में कटा तो माइनस ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व कर दिया, तो थर्टी फाइव प्लस माइनस यह ट्वेल्व है, ट्वेल्व ट्वेल्व जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर होता है, और इसको जो सॉल्व किया तो minus one upon one hundred upon one hundred nine upon eighty four हुआ। तो दोनों को इसमें हमारा जो यह हमको मेन चीज़ है इसका क्या है, सम बताना था कितना होगा, तो minus one one hundred nine upon eighty four. इसी में जो है दूसरा क्वेश्चन है कि अब ग्रुपिंग का ही है, ऐसे जो है ये associative property of the addition, one two three digit इसमें भी है, तो वन टू इक्वल मार्क है, यानी वन टू थ्री डिजिट इसमें भी होगा। तो five one eight plus one upon four plus seven upon sixteen को एक ग्रुप में कर दिया है, तो फाइव वन एट यानी ये दे दिया है, तो दूसरे नंबर पर क्या रहेगा और तीसरे नंबर का सेवन अपान सिक्सटीन दिया है, तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर हमारा वन अपान फोर होगा। तो एक ग्रुपिंग हो गया। अब इन दोनों को सॉल्व करना है, तो सॉल्व जो है लेफ्ट और राइट को लेकर चलेंगे। तो अब इसको जो है सबसे पहले ब्रैकेट के अंदर को हम सॉल्व करेंगे तो फोर और सिक्सटीन का एलसीएम जो है सिक्सटीन होता है, तो फाइव पॉइंट एट को ऐसे ही हमने नीचे उतार दिया, तो इन दोनों का एलसीएम जो है हमारा सिक्सटीन है, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर वन जा फोर हो गया, प्लस सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सेवन का सेवन ही आ गया। इसको भी सॉल्व करते चलते हैं, तो एट और फोर का जो है एलसीएम जो एट आ गया, तो एट से एट एक बार कटा फाइव आ गया, प्लस फोर टू जा टू आ गया यहाँ पर, प्लस सेवन अपन सिक्सटीन। अब यहाँ पर जो है इसको सॉल्व करते हैं, ये दोनों एलेवन अपन सिक्सटीन हो गया, और इसको सॉल्व किया seven upon eight plus seven upon sixteen यहाँ पर आ गया। अब जो है इसका, इसका जो एलसीएम निकालेंगे, LCM of eight and sixteen is sixteen ही है, तो सिक्सटीन डिनोमिनेटर हो गया, तो एट से एट टू जा सिक्सटीन, टू फाइव जा टू इंटू फाइव मल्टीप्लाई कर दिया है, प्लस सिक्सटीन सिक्सटीन एक बार भी कट गया, अलेवन ही आ गया। इसी तरह इन दोनों का ही एलसीएम सिक्सटीन ही होगा, एट टू जा सिक्सटीन, टू को सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया है, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सेवन वन जा सेवन। अब हमने इसको जो है कर दिया तो फाइव टू जा टेन, अलेवन वन जा eleven upon sixteen, fourteen plus seven upon sixteen, solve किया तो ट्वेंटी वन अपान सिक्सटीन ये भी आ गया लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड में भी ट्वेंटी वन अपान सेवन आ गया। तो this is associative properties of addition, यानी टू आर मोर जो रेशनल नंबर्स जो है Two or more rational numbers can be added in any order and result will be same. इसमें क्या है कि दो या दो से अधिक नम-, रेशनल नंबर्स को किसी भी आर्डर में आगे पीछे या बीच में या ग्रुप करके हम करते हैं तो किसी भी स्थिति में एडिशन में वैल्यू हमारा सेम ही आएगा। Thank you.